jagadguru rambhadracharya Swami ji, जिनको गोस्वामी तुलसीदास जी का रूप माना जाता है। स्वामी जी के जन्म चौदह जनवरी उन्नीस सौ पचास उत्तर प्रदेश के जौनपुर डिस्ट्रिक्ट में हुआ। स्वामी जी के पिता पंडित राजदेव मिश्रा और माता जी सची देवी मिश्रा। स्वामी जी के वास्तविक नाम गिरिधर मिश्रा, जो कि इनके काकी ने रखा था। स्वामी जी भारत के चार जगत गुरुओं में से एक है। स्वामी जी ने दो महीना की उम्र में त्रिकोमा से संक्रमित होकर अपनी आंखों के रोशनी खो दिया। स्वामी जी तीन साल की उम्र में अपनी पहली कविता का रचना किया, जो कि श्री कृष्णा और पालक माँ जसोदा के ऊपर थे। और पाँच साल की उम्र में स्वामी जी ने पूरी भगवत गीता श्लोक के साथ याद कर लिया था। सात साल होते होते स्वामी जी ने गोस्वामी तुलसीदास जी के रामचरितमानस को पूरी तरह से याद कर लिया था अपनी दादाजी के मदद से। स्वामी स्वामी जी के सत्रह साल की उम्र तक कोई भी स्कूली शिक्षा नहीं था। उन्होंने केवल सुन सुन के शास्त्र की पढ़ाई करते रहे। आखिर वो घड़ी आ गए सात जुलाई उन्नीस सौ सरसठ में स्वामी जी जौनपुर के सुजानपुर गांव में आदर्श गौरीशंकर संस्कृत महाविद्यालय में आगे के पढ़ाई के लिए दाखिला ले लिया। स्वामी जी विद्यालय में चार साल तक अपनी कक्ष में प्रथम स्थान में हुआ करते थे। इन्होंने साधारण बच्चों का साथ ही अपनी पढ़ाई जारी रखा। कभी भी ब्रेल या दूसरे कोई भी तकनीक का इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि स्वामी जी को सुन के याद रखने का क्षमता था। उन्नीस सौ इकहत्तर में स्वामी जी वाराणसी स्थित संपूर्णानंद संस्कृत यूनिवर्सिटी में हायर एजुकेशन के लिए दाखिला लिया। तीस अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर में इन्होंने मास्टर ऑफ आर्ट्स में आचार्य की डिग्री प्राप्त किया। इसी बीच स्वामी जी ने दिल्ली में अखिल भारतीय संस्कृत सम्मेलन में भाग लिया। उस समय तत्कालीन prime minister madam Indira Gandhi के हाथ से स्वामी जी ने आठ में से पांच गोल्ड मेडल हासिल किया। स्वामी जी की इस अद्भुत प्रतिभा को देखकर मैडम प्राइम मिनिस्टर ने उनको अपनी आंखों के इलाज के लिए अमेरिका भेजने के लिए इच्छा जाहिर किया, वो भी अपनी निजी खर्चों में। लेकिन स्वामी जी ने धन्यवाद के साथ मैडम को उनके ऑफर वापस करते हुए बोला, इस संसार में देखने लायक कुछ भी नहीं है, सब पाप और दुराचार से भरा हुआ है। सिर्फ राम ही अकेला है जो सुंदर है, जो कमल है, जो शांत है, जो मुक्तिदाता है। इनको मैं अपनी मन की आंखों से देख सकता हूँ।
स्वामी जी मास्टर्स डिग्री के बाद उसी यूनिवर्सिटी में पी एच डी की तैयारी में लग गए और कड़ी मेहनत और पाँच साल के बाद चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यासी में स्वामी जी पी एच डी होल्डर बन गए। यू जी सी ने स्वामी जी को उसी यूनिवर्सिटी में एच ओ डी पोस्ट के लिए ऑफर किया, लेकिन यहाँ भी स्वामी जी ने मना कर दिया और इसी के साथ स्वामी जी ने तय कर लिया उनके बाकी ज़िंदगी धर्म और समाज के लिए समर्पित कर देंगे। नाइन्थ मई उन्नीस सौ सत्तानवे पंडित गिरिधर मिश्रा यानी तत्कालीन स्वामी rambhadracharya जी को पोस्ट डॉक्टरेट डिलीट उपाधि से सम्मानित किया गया संपूर्णानंद संस्कृत यूनिवर्सिटी तत्कालीन राष्ट्रपति के आर नारायण के हाथ से। स्वामी जी को भारत के second highest civilian honour Padma Vibhushan से सम्मानित किया गया दो हज़ार पंद्रह में। स्वामी जी करीब बाईस भाषाओं के ऊपर अपना दखल रखते हैं। दो सौ से भी ज़्यादा ग्रंथ का रचनाकार है। इस समय भारत के राजनीति और समाज में स्वामी जी का अलग पहचान है। दोस्तों, आपको बता दें, jagadguru rambhadracharya जी का गवाही कोर्ट में राम मंदिर केस में एक अलग ही दिशा मिल गया था। दोस्तों, ये था jagadguru rambhadracharya महाराज जी, जिन्होंने अपनी जिंदगी देश और समाज के लिए समर्पित कर दिया। इसी के साथ आपके दोस्त नंदन विश्वास को इजाज़त दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।